बाबसाब डॉक्टर अमबेटकरजी द्वारा जो 19 पृतिग्या हमें दिलाई गई वो पृतिग्या है कि मैं मनुष्य के लिए हानिकारक और उच नीच के सिध्धान पर आधारित पुराने हिंदु धर्म का त्याग करता हूं और लोगों के लिए समान और लोगों के लिए क बाबसाब ने यूही नहीं कैदी दिखाने के लिए बाबसाब ने पूरे इत्यास का इस देश के तमाम इत्यास का अध्यान किया सारे धर्म शास्त्रों का अध्यान किया और उसके बाद हिंदु धर्म को छोड़कर बौत धर्म को अपनाया और अपनाने के बाद अपने अनुजाईयों से कहा कि आप सब भी ये पुराने सड़े गले हिंदु धर्म को जो उच नीच पर आधारित इसको छोड़कर बाद धर्म को अपनाएं इसलिए उन्होंने हमें बाद धर्म को अपनाने की पृतिग्या केवल कहने ही दिया उन्होंने कोई भाशन नहीं दिया य हमें हिंदु धर्म छोड़कर बाद धर्म को गिरहन करना है यहां मैं थोड़ा सा एड़ करना चाहूंगा कि जो लोग हैं जो अपने आपको अंभिटकरवादी कहते हैं बाद धर्म का मानने वाले कहते हैं अफसोस के अभी भी हम उन अर्थों में बाद धर्म को गिरहन नह अर्थों में हमारे मुक्तिदाता इश देश की नारी जाती के मुक्तिदाता शोशित पीडित लोगों के मुक्तिदाता परंपुजे बोदिसत बाबा साब डॉक्टराम बेटकर जी ने हमें वो पिर्तिग्या दिलाईती हमें वो समझायाता मैं कह सकता हूं कि अगर उनकी जीवन का सारा निचोड़ है तो उसमें सबसे माहन ये है कि हम बहुत धर्म को ग्रहण करें और पूरे मन से पूरी इमांदारी से ग्रहण करें क्योंकि बहुत धर्म ही हमारी उन्नती का, हमारी तरक्की का, हमारी खुशाली का, हमारे कल्यान का रास्ता है अगर मेरी बात लोग सुन रहे हों, लोग थोड़ा सा इस पे ध्यान दें, समझें तो सिर्फ इतना ही निवेदन करूँगा कि पूरी इमानदारी से, पूरी निष्ठा से बाब साब के बताय हुए रास्ते पर चलते हुए, उनकी पृतिग्याओं को अपनी जीवन में अमल करते हुए हम पुराने इस हिंदुधर्म को उच्छ निथ पर आधारित हिंदुधर्म को छोड़कर भगवान बुद्ध के बताए रास्ते पर चलने के लिए बौद धर्म को अपनाए ऐसी पृतिग्या हमें बाबसाब डॉक्टर अमबेट करने अपने 19 में पृतिग्या में बताई है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूतें ताकि सभी लेटिस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले